Hello friends, welcome to my new blog. मैं हूं दीक्षा और आप लोगों का मेरे चैनल ब्राउन कैप में बहुत बहुत स्वागत है। तो आज है होली का, होली के दो दिन बाद मैं ब्लॉग बना रही हूँ। नेक्स्ट डे तो नहीं बोलूँगी, लेकिन कल मैंने ब्लॉग पोस्ट कर दिया था और वो मेरा पुराना होली के पहले का ब्लॉग था। और ब्लॉग कल इसलिए नहीं शूट कर पाई क्योंकि फीवर हो रखा था, खांसी, कोल्ड सब कुछ। तो आज मैं ब्लॉग शूट कर रही हूँ क्योंकि यूट्यूब का जो रूल है कि कंटिन्यूटी होना बहुत ज़रूरी है। तो मैं छोटा ही सही पर ब्लॉग शूट करूँगी और उसको पोस्ट करूँगी। उसके बाद जैसे ही तबीयत मेरी ठीक होती है तो आगे बहुत अच्छे अच्छे ब्लॉग्स आने वाले हैं। और एक मेरा प्रीवियस ब्लॉग शूट होकर के रखा है गुजिया वाला, कि गुजिया हम लोग कैसे बना रहे थे होली के दिन, तो उसको भी मैं पोस्ट करने वाली हूँ। तो ब्लॉग पर बने रहिए और अगर ब्लॉग अच्छा लगता है तो लाइक ज़रूर करिएगा। तो शाम का टाइम है और डैडी मार्केट जा रहे थे और वो पूछ रहे थे क्या क्या वेजिटेबल्स चाहिए तो बता दो, वो मैं लेके आता हूँ। तो सारी सब्जियाँ फ्रूट्स जो भी ख़त्म हो गए थे वो मंगाने थे, तो मैंने डैडी को बता दिया और वो जा रहे थे लेके आएंगे। उसके बाद मैं डिनर की प्रिपरेशन करूँगी। और हम लोगों ने थोड़ी देर पहले, क्योंकि तबीयत तो ठीक नहीं थी आज, तो आज हम लोगों ने चाय की जगह जो है काढ़ा बना लिया था, तुलसी की पत्ती और उसमें सारे जो अदरक और काली मिर्च वगैरह सब कुछ डाल करके जो जो भी चीज़ें पड़ती हैं, तो आज हम लोग वही पी लिए थे शाम को। और अब बनेगा डिनर की प्रिपरेशन होगी। तो बस डैडी जैसे ही सब्जी लेकर के आएंगे तो फिर मैं खाना बनाना स्टार्ट करूँगी। और बस मैं बाहर आज निकली थी ऐसे ही, तो बाहर अपने गली में सारे जो है थोड़ी एक क्लिप बना लिया मैंने। पुरानी चीज़ें थोड़ी याद आ जाती हैं कॉलेज टाइम में और शादी के पहले जब हम रहते थे, तो बहुत सारी मेमोरी घर से जुड़ी हुई होती हैं। तो अब मेरे बाद अभिनव की भी तबीयत ख़राब हो चुकी है, फीवर है, अभी डोलो दिया हमने, एक घंटा हो गया डोलो खाए हुए, पसीने हो रहे हैं।
हम्म, हाँ।
और ये ब्लैंकेट में सो रहे थे, गर्मी इतनी ज़्यादा है कि फ़ैन भी ऑफ करके रखा है हमने ताकि फीवर उतर जाए। आंखें कैसी रेड रेड सी हो रखी हैं।
हम्म,
तो ये ब्लैंकेट ओढ़ के बैठे हैं। यहाँ पे काढ़ा आया बन के, नमकीन है, और इच्छा होगी तो पापड़ खाएंगे, क्योंकि ये वाला पापड़ इनका फेवरेट है, है ना,
हम्म,
तो खाइए। और ये हमारे यहाँ की मक्के वाली नमकीन है। तो देखते हैं तबीयत में आराम हो जाता है तो कल इनको जाना भी है, कल ही जाना है ना।
हाँ, कल सुबह निकलेंगे।
पसीना हो रहा है भयंकर।
हम्म।
हाँ
दिखा क्या?
हाँ, फ़ैन ऑन करना है क्या?
नहीं, फैन मत ऑन करिए अभी। अगर आपको लग रहा है तो फिर मैं ओढ़ के बैठ जाता हूँ।
नहीं नहीं ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, चलिए तब रेस्ट करिए। तो यहाँ पे डैडी लेके आए थे पनीर और भी बहुत सारी सब्जियाँ लेके आए थे। तो मैंने सोचा पहले पनीर ही बना लेते हैं क्योंकि आज सबका पनीर खाने का मन था, तबीयत भी ठीक नहीं थी। तो कुछ ऐसा खाओ ना तो मुंह का टेस्ट जो है फीवर से वैसे भी ख़राब हो रखा है। तो आज मैंने सोचा पनीर बनाते हैं। तो पनीर बनाने के लिए मैं बस इसको कट कर रही थी। एक तरफ मेरी जो है ग्रेवी के लिए चीज़ें तैयार हो रही थी, प्रिपरेशन मैं कर रही थी, और मसाला भी पीसना था मुझे। तो बस एक एक करके सारे काम अपने निपटा रही हूँ और जैसे ही सब्ज़ी बन जाएगी मैं एक तरफ फिर रोटी बना लूँगी फटाफट। तो बस आज डिनर में पनीर की सब्ज़ी और रोटी, और देखते हैं अगर इच्छा हुई सबकी तो राइस भी डाल देंगे। वैसे राइस डालना ही पड़ेगा, अच्छा लगता है पनीर की सब्ज़ी के साथ। तो बस आज का तो यही प्लान है। और मेरा तो फीवर ठीक हो गया है, लेकिन ज़्यादा जो है थ्रोट में पेन है, तो वो जाते जाते जाएगा, खांसी आ रही है इस वजह से। तो बस जल्दी से जल्दी जो है तबीयत ठीक हो जाए। तो यहाँ पे पनीर हमने काट लिया है और कुकर में मैंने जो है प्याज और मटर को दो तीन सीटी लगने के लिए बॉयल हो रहा है। वो बहुत ही अच्छा लगता है ग्रेवी में ऐसे ऐड करने पर, एक बार ट्राई करिएगा आप लोग। और एक तरफ मैंने सारे प्याज, लहसुन और हरी मिर्च ले ली है। अब इसमें मैं गरम मसाले डाल करके पहले इसका मसाला मैं पीस लूँगी और फटाफट पनीर की सब्ज़ी बनाऊँगी। अब इसमें दालचीनी और जो जो भी गरम मसाला होता है वो सब मैं इसमें डाल लूँगी और इसको मैं पहले पीस लूँगी। तो यहाँ पे मैंने जो है तड़का लगा दिया, पंचफोरन डाल दिया मैंने और तेज़ पत्ता, और जो मैंने मसाला पीसा था ना वो प्याज और लहसुन और गरम मसाले सारे, तो वो मैंने इसमें ऐड कर दिया है। और उसको मैं अच्छी तरीके से भूनूंगी जब तक बढ़िया से भून नहीं जाता है। उसके बाद ही मैं उसमें टमाटर ऐड करूँगी और सारे मसाले जो भी मुझे ऐड करना है इसमें ऐड करूँगी, हल्दी, धनिया पाउडर, सब कुछ। तो मसाला जितना अच्छी अच्छी तरीके से भून दिया जाए तो सब्ज़ी उतनी ही अच्छी बनती है। तो मैं पूरी रेसिपी तो नहीं शेयर करने वाली हूँ, बस कुछ कुछ क्लिप्स मैंने रिकॉर्ड कर लिया था तो वो मैं ऐड करने वाली हूँ।
भेड़ पाको बार्यो मासा, भेड़ पाको बार्यो मासा, ओ नरण का फल पाको चेता मेरी छैला, ओ नरण का फल पाको चेता मेरी छैला। भेड़ पाको बार्यो मासा, भेड़ पाको बार्यो मासा ओ नरण ओ नरण ओ नरण का फल पाको चेता मेरी छैला, ओ नरण का फल पाको चेता मेरी छैला।
यहाँ मैंने जो मटर और प्याज को जो मैंने बॉयल करके रखा था उसको मैंने ग्रेवी में ऐड कर लिया है और उसको भी पाँच से छः मिनट तक अच्छी तरीके से भून लूँगी। और भूनने के बाद जब वो ऑयल छोड़ने लग जाता है तली से तो मैंने पानी ऐड किया है। और फिर इसके बाद जो है मैं इसमें पनीर ऐड करूँगी और मेरी सब्ज़ी बनके तैयार हो जाएगी। उसके बाद मैं रोटियां बनाना स्टार्ट करूँगी। तो आज का ब्लॉग कुछ यहीं तक रहेगा क्योंकि आज मेरी तबीयत उतनी ठीक नहीं थी तो मैं बहुत ज़्यादा क्लिप तो नहीं बना पाई, लेकिन हाँ मुझे गैप नहीं करना था तो मैंने सोचा चलो जो भी डिनर बन रहा है मैं उसे रिकॉर्ड करूँगी अच्छी तरीके से, और एक ब्लॉग तो आप लोगों के साथ जाना ही चाहिए। तो बस मैंने ये रिकॉर्ड कर लिया था, अब मैं इसे थोड़ी देर में पोस्ट करने वाली हूँ। और बस सब्ज़ी बन गई थी और मैं बस थोड़ी मोड़ी क्लीनिंग साथ ही साथ मैं क्लीनिंग सारी करती रहती हूँ क्योंकि ज़्यादा बर्तन एक साथ इकट्ठा ना हो जाए। तो बस मैं सारे काम अपने ख़त्म कर दूँगी ऐसे ही। और आप लोगों को ये वीडियो कैसी लगी, अगर अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा और चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you so much for watching this video. मिलते हैं एक नए ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय।